तो गाइस, तो कैसे आप लोग, स्वागत करता हूँ आपका हमारे यूट्यूब चैनल में JavaScript ट्यूटोरियल की थर्टी एथ वीडियो के साथ में। आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि किस तरह से हम एपीआई को पोस्ट कर सकते हैं। लास्ट वीडियो में हमने फेच एपीआई देखा था कि किस तरह से हम एपीआई का फेच मेथड यूज़ करते हैं और किस तरह से एक एपीआई को कॉल करा के किसी भी एपीआई के डेटा को हम प्रिंट करा सकते हैं। आज की वीडियो में हम देखें किस तरह से हम एपीआई की रिक्वेस्ट का यूज़ कर सकते हैं फेच मेथड का यूज़ करके। काफ़ी इंटरेस्टिंग वीडियो होने वाली है। इस मेथड का यूज़ करके आप आपका जो डेटा है वो आपके सर्वर पे सेंड कर सकते हो। फेच का यूज़ करके सर्वर का डेटा आप आपके वेब पेज में ले सकते हो, लेकिन पोस्ट रिक्वेस्ट का यूज़ करके बहुत बड़ा डेटा आप सर्वर पे सेंड कर सकते हो। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप बता देता हूँ, अगर अभी तक भी आपने हमारी JavaScript की एपीआई फेच वाली वीडियो नहीं देखी तो जल्दी जाके हमारी JavaScript की एपीआई की फेच वाली वीडियो देख लीजिए। तो चलते हैं गाइस हमारे वी एस कोड में और देखते हैं पोस्ट रिक्वेस्ट के बारे में। हाँ तो गाइस यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने एक नई फाइल क्रिएट कर ली है post dot H T M L नाम से, जिसके अंदर मैंने मेरा HTML का बॉयलर टेम्पलेट क्रिएट कर दिया है और उसके अंदर मैंने टाइटल में लिखा है पोस्ट एपीआई और उसके स्क्रिप्ट टैग में एक नए स्क्रिप्ट टैग को ऐड किया है जिसका नाम है पोस्ट डॉट जे एस। और अभी इस JavaScript फाइल में मैंने कुछ भी नहीं लिखा था। यहाँ पे सिंपली मैं एक कंसोल डॉट लॉग का एक मैसेज यहाँ पे प्रिंट कराया था जिसमें लिखा control working with post fetch method. तो सिंपली मैंने यहाँ पे इसका टाइटल डाल दिया आज की वीडियो का, working with post fetch method. Post request use कर लेंगे लेकिन फेच मेथड का यूज़ करके। तो मैंने लाइव सर्वर भी स्टार्ट कर दिया है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे लाइव सर्वर स्टार्ट कर दिया और मैं यहाँ पे हमारे ब्राउजर पर आ गया हूँ। और यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारे कंसोल पे भी हमारा मैसेज प्रिंट हो गया है, working with post fetch methods. तो यहाँ पे आपको आना है, आपको सिंपली JSON प्लेस होल्डर की एक वेबसाइट पर आना है जिसकी लिंक मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। आपको सिंपली इस वेबसाइट पर आना है और ये सिंपली कोई बहुत ज़्यादा बड़ा प्रोडक्ट नहीं है। इसके अंदर सिंपली एक डेवलपर्स के लिए एक लर्निंग पर्पस से एक वेबसाइट है जिसमें आपको फ्री APIs मिल जाती है। तो सिंपली मैं अगर नीचे आके एक एपीआई यहाँ से कॉपी कर लूँगा टू टू वन नाम से। तो सिंपली मैं इस पूरे कोड को अगर कॉपी करता हूँ और यहाँ पे आप ब्राउज़र में आकर हमारे पोस्ट डॉट जी एस के बाद में इस पूरे को पेस्ट करता हूँ तो यहाँ पे आप देखना कि हमारे ब्राउज़र में एक नई एपीआई रिक्वेस्ट आ गई है। लेकिन यहाँ पे हमने फेच मेथड का यूज़ करा जिसमें हमने इस वाले यूआरएल का फेच मेथड यूज़ करके इस यूआरएल के टूडूज का जो फर्स्ट वाला टूडूज था उस फर्स्ट वाले टूडूज को सिंपली यहाँ पे कॉपी कर लिया है। अगर इसमें मैं टू do one की जगह अगर यहाँ पे टू लिख दूंगा तो आप देखना यहाँ पे डेटा चेंज हो जाएगा। टू की जगह थ्री फोर फिफ्टी फाइव पे लिखूंगा तो यहाँ पे हमारा डेटा चेंज होता जा रहा है होता जा रहा है, क्योंकि ये एक पब्लिक वेबसाइट है। इसमें अगर डेटा आप चेंज कर दोगे तो यहाँ पे डेटा चेंज भी होता जाएगा। तो इसको कम कर दो तो फाइव सिक्सटी फाइव पे कोई डेटा नहीं है। और यहाँ पे अगर मैं वन हंड्रेड वन चेक करूँ तो वन हंड्रेड वन पे भी कोई डेटा अवेलेबल है और लास्ट डेटा फिफ्टी फाइव पीछे। तो इस तरह से आप डेटा भी चेक कर सकते हैं, यूज़र आईडी और ये सब आ गया है यहाँ पे। और अब क्या करेंगे, अब हमें देखना है सिंपली पोस्ट रिक्वेस्ट के बारे में। तो यहाँ पे आप इस JSON प्लेस होल्डर के नीचे वाली वेबसाइट पर चल जाओ तो आप देख सकते हैं यहाँ पे slash post slash comment slash album slash photo slash to do slash करके यूज़र भी हमारे पास। तो अगर इधर मैं स्लैश करके अगर यूज़र करूँगा और इसको सिंपली हटा देता हूँ तो यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे मुझे यूज़र स्लैश करना पड़ा और यूज़र्स नहीं, अभी क्या होगा देखिए यहाँ पे फर्स्ट वाला यूज़र भी मेरे पास आ गया है। और अगर मैं यहाँ पे कमेंट्स करूँगा तो कमेंट्स आ जाएगा। अगर मैं यहाँ पे पोस्ट्स करता हूँ, मैं लिखता हूँ यहाँ पे पोस्ट्स लिखूंगा तो यहाँ पे मुझे यहाँ पे पोस्ट मिल जाएगी। और यहाँ पे कमेंट लिखा तो कमेंट का रिसोर्स, एल्बम, फोटोज़, फोटोज़ अगर मैं यहाँ पे लिखता हूँ देखते हैं क्या होता है। फोटोज़ लिखूंगा मैं यहाँ पे फोटोज़, और यहाँ पे फोटोज़ लिखूंगा तो यहाँ पे एल्बम आ गई है और यहाँ पे यू आर एल भी आ गया है। अगर मैं इस यू आर एल कॉपी करूँ, कॉपी करके अगर आपको पेस्ट करके दिखाऊँ मेरे को पता नहीं चलेगा कि नहीं चलेगा। सिंपली इस दोनों को हटाना पड़ेगा। और यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारे पास इमेजेस भी आ गई है। तो इस तरह से आप यहाँ पे कॉमन एक रिसोर्स है एक आपके लिए, जिसकी लिंक मैं वीडियो डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, उसमें से आप यहाँ पे APIs को फैच कर सकते हैं और आपके लर्निंग पर्पज़ के लिए काफ़ी अच्छी वेबसाइट है, आप इसको बुक मार्क कर लीजिए। और अगर मैं यहाँ पे नीचे आऊँगा तो यहाँ पे सब ये दे रखा है कि कौन कौन से मेथड होते हैं, get, post, put, fetch, delete. और नेक्स्ट वीडियो में आने वाली वीडियो में हम सब मेथड्स के बारे में देखेंगे। आज की वीडियो में हम सिर्फ पोस्ट मेथड के बारे में देखेंगे। तो सिंपली आपको करना है यहाँ पे see guide for users example पे क्लिक करना है। और अभी करना है सिंपली क्या है इसमें फैच मेथड में आपको सिंपली इससे पहले एक क्रिएट करके बता दूँ। तो यहाँ पे वो लेट करके let options is equals to यहाँ पे ऑब्जेक्ट क्रिएट करूँगा ऑप्शंस का, और उस ऑब्जेक्ट के अंदर सबसे पहली फील्ड में यहाँ पे लिखनी होगी मेथड, और मेथड हमारा सिंपली होगा पोस्ट। और सिंपली हम पोस्ट मेथड के बारे में बात कर रहे हैं तो सिंपली यहाँ पे पोस्ट लिखना पड़ेगा, उसके बाद एक कॉमा लगाना पड़ेगा, और उसके बाद यहाँ पे मेरे को हेडर्स लिखने पड़ेंगे। यहाँ पे लिखूंगा मैं हेडर्स, और हेडर्स के अंदर मेरे को एक और नेस्टेड ऑब्जेक्ट का यूज़ करना पड़ेगा, जिसके अंदर मैं एक ऑब्जेक्ट क्रिएट करता हूँ और ऑब्जेक्ट में सिंपली मेरे को कंटेंट टाइप डिसाइड करना पड़ेगा। तो यहाँ पे मेरे को लिखना पड़ेगा कंटेंट टाइप, और कंटेंट टाइप में मैं लिखूंगा एप्लीकेशन, एप्लीकेशन स्लैश JSON. और अब क्या करूँगा, अब मैं सिंपली इधर आऊँगा और इस पूरे को यहाँ पर कॉपी करूँगा, कॉपी करता हूँ एक बार, और मैं बताता हूँ आपको मैं क्या कॉपी कर रहा हूँ, पेस्ट क्या कर रहा हूँ। और सिंपली फैच के आगे ये यू आर एल है, इस यू आर एल के आगे मैं सिंपली इसको हटा दूंगा, इस पूरे ये ऑब्जेक्ट को हटा दूंगा। और सिंपली मेरा एक यहाँ पे मैंने जो नया ऑब्जेक्ट क्रिएट किया है, जो मैंने ऑब्जेक्ट क्रिएट करा है, वो सिंपली उस ऑब्जेक्ट को यहाँ पे डाल दूंगा। और ये हमारा सब आ गया। और मेरे को ये हेडर भी हटाना पड़ेगा, ये हेडर भी और ऑब्जेक्ट दोनों हटा दिया मैंने, वो भी हटा देता हूँ। ये डायरेक्ट ऑप्शंस हमारे पास यहाँ पे आ गए हैं। तो सिंपली क्या करा है, सिंपली आपको जब भी फैच से पोस्ट रिक्वेस्ट का यूज़ करना है तो सिंपली आपको फैच लिखना पड़ेगा, उसके बाद आपको एक यू आर एल यहाँ पे इनपुट करना पड़ेगा, और उसके बाद यहाँ पे आपको एक ऑब्जेक्ट पास कराना पड़ेगा। तो सिंपली आप इस पूरे ऑब्जेक्ट को कॉपी करके यहाँ पे पेस्ट कर सकते हो, लेकिन मैंने क्या करा, मैंने इस पूरे ऑब्जेक्ट को एक ऑप्शंस नाम को ऑब्जेक्ट में प्रिंट कराया और उस वाले ऑप्शंस को यहाँ पे डाल दिया है एक एज अ पैरामीटर, फैच के लिए एज अ पैरामीटर यहाँ पे डाल दिया है। और ऑब्जेक्ट के अंदर हमें डिफाइन करना पड़ता है कि हमारा मेथड क्या, हमारा मेथड है पोस्ट, हेडर से हमारा एप्लीकेशन स्लैश JSON. और अगर मैं यहाँ पे इसकी बॉडी भी डिफाइन करूँ, अगर मैं यहाँ पे लिखूँगा बॉडी, और बॉडी में मैं क्या करूँगा, एक फंक्शन को क्रिएट करूँगा, या फिर मुझे यहाँ पे लिखना पड़ेगा JSON JSON dot stringify. तो यहाँ पे मैंने JSON डॉट स्ट्रिंगिफाई का यूज़ कर लिया, लेकिन इस JSON डॉट स्ट्रिंगिफाई के अंदर मुझे यहाँ पे ऑब्जेक्ट को पास करना पड़ेगा, लेकिन ऑब्जेक्ट हमारे पास है नहीं, तो मैं करूँगा सिंपली इस पूरे ऑब्जेक्ट को यहाँ पे कॉपी करूँगा और यहाँ पे हमारे इधर आके पेस्ट कर देता हूँ। और यहाँ पे मैं टाइटल की जगह लिख देता हूँ मोहित, और बॉडी की जगह लिख देता हूँ सब्सक्राइब, टाइटल लिख दिया मोहित स्लैश सब्सक्राइब, ये सब लिख दिया। और यहाँ पे मुझे यू आर एल भी मुझे यहाँ पर चेंज करना पड़ेगा, यहाँ पे मुझे यू आर एल करना पड़ेगा पोस्ट स्लैश वन, यहाँ पे करना पड़ेगा, यहाँ पे सिंपली पोस्ट लिखना पड़ेगा और यहाँ पर जो लिखना पोस्ट। और अगर मैं यहाँ पे इसको कॉपी करके आपको बताऊँ तो यहाँ क्या होगा, तो हमारी सिर्फ I D आ रही है और I D नहीं, मुझे यहाँ पे पूरा कंटेंट चाहिए, तो उसके लिए करना पड़ेगा। उसके लिए मुझे यहाँ पर तो यहाँ पे हमारी एरर आई रही है और हमें सिर्फ यहाँ पे I D one zero one आ रही है। और ये क्यों हो रहा है, मुझे यहाँ पे एच की जगह एक स्मॉल एच का यूज़ करना पड़ेगा। और जैसे मैंने यहाँ पे स्मॉल एच का यूज़ करा तो आप देखिए यहाँ पे मोहित सब्सक्राइबर, यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने जो डेटा पोस्ट किया वो सिंपली यहाँ पे पोस्ट हो गया। तो इस तरह से आप पोस्ट मेथड का यूज़ कर सकते हैं, आप कुछ भी डेटा को यहाँ पे पोस्ट कर सकते हैं। और अगर आप देखिए तो यहाँ पे मेरा आईडी आ रही है वन ओ वन। अगर मैं यहाँ पर सिंपली अगर मैं यहाँ पे सिंपली इस पूरे को कॉपी करूँ और अगर नीचे पेस्ट करता हूँ आपके लिए, और यहाँ पे मैं इधर ऑप्शन को हटा देता हूँ, तो यहाँ पे आपने देखा कि किस तरह से हम पोस्ट रिक्वेस्ट का यूज़ करते हैं हमारे JavaScript में। I hope कि आपको बिल्कुल समझ आ गया होगा कि किस तरह से हम फेच का यूज़ करके गेट और पोस्ट का यूज़ करते हैं। और काफ़ी इंटरेस्टिंग वीडियो आने वाली है, आगे की वीडियोस में हम नई एक्सरसाइज को भी सॉल्व करेंगे, काफ़ी सारी एक्सरसाइज हम कवर अप करेंगे। और आज की वीडियो आप यहीं पर एंड करते हैं। और अगर अभी तक भी आपने हमारी इस JavaScript ट्यूटोरियल वाली प्लेलिस्ट को एक्सेस नहीं किया है तो जल्दी जाके आप इस JavaScript वाली ट्यूटोरियल की प्लेलिस्ट को एक्सेस कर दीजिए। और काफ़ी सारे थर्टी वन हंड्रेड एटीन लोगों ने अभी तक एक्सेस कर लिया है। और अगर अभी तक आपने इन प्लेलिस्ट को दोस्तों के साथ शेयर नहीं किया है तो यहाँ पे क्लिक करके आप दोस्तों के साथ भी शेयर कर सकते हैं। और यहाँ पे क्लिक करके आप सिंपली इस प्लेलिस्ट को बुकमार्क कर सकते हैं। और तो बस गाइस आज की वीडियो में इतना ही, मिलता है आपको JavaScript ट्यूटोरियल की एक नई वीडियो में। तब तक के लिए कीप लर्निंग कीप एक्सप्लोरिंग। जय हिंद।